एलो फ्रेंड्स एन वेलकम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप सो लो तो आज के इस वीडियो में आप लोग साथ ऐसा फेस पैक बनाने की रेमेडी लाई हूँ जो कि बहुत ही अच्छा एफेक्टिव फेस पैक बनाने की रेमेडी है जो कि एक से दो सीट हमारे स्कीन को करने में हेल्प करेगा तो यहां पर मैं आप लोगों के लिए सैंडल उट पॉडर लाई हूँ जो कि बहुत ही अच्छा पॉडर यह एल्स गुड्नेस का है इसमें कोई भी तरह का पिजवीटिव नहीं है 100% ही नैश्राल है यहां से एक जिब भी मिल जाता है इसे अलग से स्टोर करने का आपको कोई जंजट नहीं मिलेगा बस इसे कट कर के बाद आप इसे दोबारा आप इसे स्टोर करके आप इसी में रख सकते हैं यहां पे एक जिब मिल लगा है और इसके पैकेचिंग मुझे बहुत सही लगा और अफ़रेबल प्राइस में आपको यह मिल जा प्रोडक्स आपको आप मिल जाएंगे जो कि आप अपने स्कीन टाइप के हिसाब से यूज कर सकते हैं बात करें से कैसे यूज करना है तो आप वीडियो को अन तक जरूर देखिएगा तो मैं हो पूचा आप देख रहे हैं पीविएम सोनी बिना देर के वीडियो मैं आप दही से ही अपने फेस को वाश करूंगी और उसके बाद फेस पैक लगाने के लिए आप लोगों को इसका रेसिपी बताऊंगी तो उसके लिए मैं सबसे पहले थोड़ा सा दही ले रही हूँ जो कि मैंने इसका पानी निकाल लिया है और बहुत ही अच्छा सॉफ्ट और पुरा मक्षन जैसे हो गया यह दही और मैं इससे अपने फेस को पुरे अच्छे से वाश कर गया हूँ तीन से चार मिन्ट पर इसे अच्छे से मसाज करेंगे ताकि जिए हमारा ब्लड शर्कुलेशन बढ़े और जितना भी डर्ट पॉलूशन है वो एजली रिमूव हो जाए बहुत लोग कमेंट करते हैं फ्रेंट्स कि मैं फेस पैक यूज़ करती हूँ तो उसका रिजल्ट नहीं आता अच्छा इसलिए आप जब भी फेस पैक लगाते हैं तो सबसे पहले अच्छे से अपने फेस को क्लीन कर लें उसकी बाद या फेस पैक लगाए पॉडर मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ आप किसी भी ब्रैंड का सांडल पॉडर यानि चंदन पॉडर आप यूज़ कर सकते हैं यह यह ऐल्ट्स गूड्नेस का मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ जो कि नैचुरल यह 100% इसमें कोई भी तरह का परद्टिव नहीं है केमिकल नहीं है ऐसले से सब कुछ भी नहीं है और हाँ फ्रेंड्स चंदन का पॉडर यूज करने से इसमें एंटी एजिंग की ट्रपटीज होता है जो कि हमारे फाइन लाउन और रिंकल्स की प्रॉब्लम जल्दी आने नहीं देता है इसमें एंटी ऑक्सडेंट है भरपूर सकते हैं और मैं इसे थोड़ा सा फेस पॉडर यह ले रही हूँ चंदन का पॉडर इस फेस पैक को बनाने के लिए आप अपने क्वेंटिटी के हिसाब से ले सकते हैं फ्रेंड्स फाइनली से मिक्स करने के बाद कुछ इस तरह सा यह टेक्शर में आया है और इसे अब मैं अपने फेस में अप्लाई करने और देन 15 मिनिट के बाद अपने फेस को धोलूंगी थंडे पानी के हल्ग तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के लिए इतना ही आयोब की मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल में आ कि मेरा नोटिफिकेशन आने वाला होता है वो आप तक जरूर पहुंच है